आज मैं आपके लिए छठ पूजा स्पेशल में nahaye khaye ki thali की recipe लेकर आई हूँ, जिसे कद्दू भात भी कहा जाता है और इसे खाकर ही छठ पूजा की शुरुआत किया जाता है। यानी छठ के पहला दिन इसी कद्दू भात को खा करके छठ पूजा की जो शुरुआत होता है वो किया जाता है और ये बहुत ही स्पेशल Chhath Puja ki thali होती है, तो आपको भी ये बहुत पसंद आएगा।
नमस्ते दोस्तों, Bhanuja The Homemaker में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए recipe वीडियो शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले हम कद्दू वाली दाल बना लेते हैं। तो इस डेगची में मैंने आधा से थोड़ा सा कम पानी लिया है और आधा आधा केजी मैंने चना दाल अच्छी तरह से धो करके और इसमें डाल दिया है पानी गर्म हो जाने के बाद। और ढाई सौ ग्राम मैंने कद्दू मोटे मोटे टुकड़ों में काट करके डाल दिया है और नमक डाल दे और हल्दी डाल दे। उसके बाद इसे ढक करके धीमी आंच में हमने इसे पकने के लिए रख दिया है। अब गैस के दूसरी तरफ मैंने एक कढ़ाई चढ़ा दिया है और उसमें हम डाल देंगे घी। एक एक चम्मच मैंने घी डाला है बड़ा चम्मच से। और उसमें डाल देंगे पचफोरन, दो लाल मिर्च मैंने डाला है, थोड़ा सा हल्दी पाउडर मैंने डाला है और ये पतले स्लाइस में मैंने काटा हुआ कद्दू को अच्छी तरह से छील करके धो करके और काट लिया है। और इसमें नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार और इसको अच्छी तरह से चला करके फिर इसे ढक देंगे और इसे भी धीमी आंच में हम धीरे धीरे पकाएंगे। ये देखिए बीच बीच में हम कद्दू को ढक्कन हटा करके चलाते रहेंगे। और ये देखिए एक तरफ कढ़ाई में मैंने गोभी भून लिया है। एक केजी गोभी को मैंने तेल डाल करके और इसे भून लिया है। ये अच्छी तरह से भून भून रहा है तो तब तक ले हम मसाले पीस लेते हैं। तो वन टीस्पून मैंने जीरा लिया है, वन टीस्पून लिया है काली मिर्च, लौंग, इलायची, दो तीन लाल मिर्च, अदरक और टमाटर दो तीन मैंने लिया है, क्योंकि हम इसमें लहसुन प्याज नहीं डाल रहे हैं। तो ग्रेवी के लिए हमें टमाटर डालना है तो हम टमाटर की मात्रा थोड़ा ज़्यादा डालेंगे। थोड़ा सा धनिया धनिया मैंने डाला है और इन सबको हम अच्छी तरह से पानी डाल करके पीस लेंगे। ये देखिए मैंने पेस्ट तैयार कर लिया है। इधर हमारा गोभी भी जो है वो अच्छी तरह से भून चुका है। तो हम इस तरह से किनारे करके तेल को अलग से कर लेंगे। आप घी से घी में भी बना सकते हैं। मेरे यहाँ बहुत दस पंद्रह लोगों के लिए बनता है तो हम इसे तेल में ही बनाते हैं। तो इसमें हमने, अब हमने आलू, दस बारह आलू को उबाल करके और इसे काट करके इस, इसे भी भून करके निकाल लिया है। इधर हमारा वो जो कद्दू वाला दाल है वो धीरे धीरे पक रहा है। तो हम इसे ढक करके एकदम धीमी आंच करके इसे पकाते रहेंगे। अब हमने कढ़ाई में दो चम्मच तेल डाल दिया है और उसमें जीरा डाल देंगे हाफ टी स्पून। और ये जो मसाले हमने पीसे थे आलू गोभी के लिए तो इसे हमने डाल दिया है। ये टमाटर थोड़ा सा नहीं पिसा, पिसाया है तो हम ये भी गल जाएगा अच्छी तरह से, तो हम इसे ऐसे ही पकाएंगे। एक चम्मच मैंने हल्दी पाउडर डाल दिया है और उसके बाद इस तरह से चलाते हुए लगातार भून लेंगे।
फिर हम इसमें डाल देंगे वन टीस्पून घी। घी डालने से आप पूरा सब्ज़ी जो है वो घी में भी बना सकती हैं, क्योंकि छठ में घी में भी बनता, घी में ही बनता है। तो आप घी या तेल कोई चीज़ भी यूज कर सकती हैं। फिर उसमें हमने डाल दिया नमक स्वाद अनुसार। अब इसमें हम डाल देंगे अच्छा थिक ग्रेवी के लिए हमने दो तीन उबले हुए आलू को इस तरह से तोड़ करके डाल दिया है और इसे भी इसी मसाले के साथ भून लेंगे। तो ये बहुत ही अच्छा ग्रेवी बन जाता है और टेस्ट में भी बहुत अच्छा लगता है। अब अच्छी तरह से मसाला भून गया है, यानी तेल किनारे छोड़ दिए हैं, तो हम इसमें आलू और गोभी को डाल करके थोड़ी देर भूनेंगे, उसके बाद पानी डाल देंगे। पानी आप अपनी आवश्यकता के अनुसार कम या ज़्यादा डाल करके और इसे ढक करके धीमी आंच में हम इसे पकाएंगे। देर के बाद हमने ढक्कन हटा करके इसे चला लिया है और ये अच्छी तरह से गोभी जो है पक गया है और आलू तो पका हुआ था ही, यानी उबला हुआ आलू था। तो हम इसमें धनिया पत्ता काट करके डाल देते हैं। आप इसमें थोड़ा सा गरम मसाला भी, गरम मसाला पाउडर भी डाल सकती हैं, लेकिन मैंने मसाला पीसते समय ही इलायची और लौंग और दालचीनी सब डाल करके पीस लिया था। अब इधर हम कद्दू को भी ढक्कन हटा करके इसे चला लेते हैं। कद्दू जो है वो धीमी आंच में पकाने पर बहुत ही अच्छा स्वाद आता है, तो आप इसे धीमी आंच में ही पकाएं। और इस तरह से जब पानी सूख जाए तो इसे कलछी से हल्का हल्का दबाते हुए एक सार कर ले, यानी मिला ले। तो अच्छी तरह से पक गया है और इसका पानी भी सूख गया है, तो हम इसे एक कटोरे में निकाल लेते हैं। हमने सभी सब्जियों में सेंधा नमक का प्रयोग किया है, तो आप व्रत के लिए बना रही हैं तो सेंधा नमक का प्रयोग करें। अब एक कढ़ाई और लेंगे और उसमें डालेंगे वन टेबल स्पून सरसों तेल। आप घी भी डाल सकती हैं। तो कटे आलू डाल करके हम इसे तल करके निकाल लेंगे। हम पालक की साग बना रहे हैं, तो आलू डालने से बहुत ही अच्छा लगता है। अब हम इसमें डाल दिया हाफ टी स्पून मेथी मेथी दाना। मेथी दाना डालने से साग, पालक साग का स्वाद बहुत ही अच्छा लगता है। दो लाल मिर्च हमने तोड़ करके डाल दिया था। थोड़ा सा अदरक मैंने काट करके डाल दिया। अब जब अच्छी तरह से वो भुन जाए तो हम इसमें डाल देंगे कटे हुए साग, पालक के साग। एक के जी मैंने पालक के साग लिया है। यहाँ मैंने दस बारह लोगों के लिए खाना बनाया है नहाए खाए का। तो इस तरह से आप अपने अपने अंदाज से जितना आपको बनाना है आप बना सकते हैं। थोड़ी थोड़ी देर में हम इस साग को भी चलाते रहेंगे इस तरह से। आप इसे मीडियम से तेज़ आंच में पका सकती हैं। तो इस तरह से हमारा ये जो दाल हमने चढ़ाया था ये भी अच्छी तरह से पक चुका है, यानी जो चना दाल है वो अच्छी तरह से पक चुका है। तो हमने गैस बंद कर दिया। और साग भी देखिए पानी अच्छी तरह से सूख चुका है। हमने इसमें नमक डाल दिया था, सिर्फ नमक और अदरक और लाल मिर्च जो हमने फ़ोरन के समय डाला था। तो साग भी अच्छी तरह से पक गया है। अब हम इसे भी एक कटोरे में निकाल लेते हैं। जब पानी अच्छी तरह से सूख जाए तो उसे अच्छी तरह से कलछी से मिला ले। अब हम क्या करेंगे कि हम बना लेते हैं चावल।
nahaye khaye के दिन अरवा चावल बनता है तो आप उसना चावल का प्रयोग ना करें, अरवा चावल ही खाया जाता है इस दिन। तो छठ पूजा में अरवा चावल का खास महत्व है नहाय खाए के दिन। तो हमने भी पकने के लिए गैस पर चढ़ा दिया है। अब हम दाल जो बनाए हैं उसके लिए छौंक तैयार कर रहे हैं। तो हमने दो टेबलस्पून घी डाला है और उसमें डाल दिया जीरा वन टीस्पून। थोड़े से खड़े मसाले मैंने डाल दिए हैं, यानी दालचीनी, एक लौ, दो लौंग और उसमें बड़ी इलायची, छोटी इलायची और कटे हुए हरी, कटी हुई हरी मिर्च और थोड़े से अदरक को मैंने काट लिया है। दो तेज़पत्ता मैंने डाल दिया है और दो लाल मिर्च मैंने डाल दिया है। आप अपनी आवश्यकता के अनुसार डाल सकते हैं। इन सबको हम धीमी आंच पर अच्छी तरह से लाल होने तक भूनेंगे और उसके बाद हम डाल करके दाल में मिला देंगे। ये देखिए स्वादिष्ट कद्दू वाली दाल बन करके तैयार हो गया है। तो हम इसमें डाल देंगे ढेर सारा धनिया पत्ता कटा हुआ अच्छे स्वाद के लिए। अब हम व्रत के लिए जो होता है थाली तैयार कर लेते हैं, यानी व्रती के लिए। तो हमने यहाँ चावल एक साइड में रख दिया है। अब हमने कद्दू वाली दाल रख दिया है। ये देखिए कितना टेस्टी दाल बना है। सलाद रख देते हैं, क्योंकि खाने के साथ सलाद खाने का, सलाद ज़रूर से खाना चाहिए, क्योंकि ये सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। अब कद्दू कद्दू भी हमने डाल दिया है, साग एक तरफ रख दिया, हरी चटनी डाल दिया और आलू गोभी का सब्जी। ये देखिए जो व्रत की थाली होती है वो बनकर के तैयार हो गई है। ये कद्दू वाली दाल है जो हमने बनाया था, हमने जो डेगची में बनाया था। आप अगर डेगची में बनाती हैं उसमें समय लगता है, लेकिन खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है।
इसे प्रेशर कुकर में भी बना सकती हैं। मैंने वीडियो को फास्ट करके थोड़ा recipe बनाया है, नहीं तो वीडियो बहुत लॉन्ग हो जाता।
recipe वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको ये recipe कैसी लगी। धन्यवाद। आप सबको छठ व्रत की बहुत बहुत शुभकामनाएँ।